हेलो दोस्तो वेलकम बेक टू माय चैनल दोस्तो आज हम प्लाजो पेंट के बोटम की डिजाइन करेंगे उसके लिए मैंने इस तरह की पटियां कट की है जिसका 1.5 इंची स्नाप है और इसको हम इस तरीके से फोल्ड करके इसके उपर स्टीच कर देंगे देखे मैं किस तरीक सारी पटियां रेडी करनी है देखे मैंने इस तरीके से सारी पटियां रेडी कर लिए अब हम इसको 3 इंची के पार्ट में डिवाइट करेंगे इस तरीके से हम कट कर लेंगे तो देखे मैं वन बाइवन सारी पटियां को कट करती जा रही हूं और यह मेरी कट हो गई अब अब हमारा जो प्लाजो उसी के नाप से हमें ये जो हमारी बोरी है उसी के नाप से हमें कट करना है तो यहां पर हमें इस तरीके से पट्टियों को अटेच करते जाना है और स्टीच करते जाना है देखें मैं जिस तरीके से यह रख रही हूं उसी तरीके से आपको भी रखना है और स्टीच करते जाना है यहां पर मैं वन बाई वन यह पट्टियां रखती जाना है देखें मै अच्छी आए तो देखें यहां पे मैंने सारी पटियां अटेज कर ली है तो यह हमारा स्टीच हो गया है अब हमें इस तरीके का कपड़ा लेना है जो हमारा फाइव इंची से यहां पे मैं थ्री निशान लगा रही हूं वन वन इंचीस के जहां पे हम पिंटेक्स लेंगे तो इस तरीके से हमें फोल्ड करना है और हमें स्टीच करना है और पिंटेक्स लेना है देखें किस तरीके से मैं ध्यान से करना है उसी तरीके से हमें यह दूसरा भी करना है यहां पे ऐसे हमें फोल्ड करना है और स्टीज करना है यहां पे तो देखी यहां पे हमने दूसरा भी कर लिया अब उसी तरीके से हमें तीसरा भी स्टीज कर लेना है और यह हमें हमारा जो प्लाजो उसकी मोरी के हिसाब से ही लेना है और देखी यहां पे मैं जो हमने दूरियां अटेश की थी वो पार्ट अटेश कर रहे हूँ इसको उसके उपर उल्टा रखना है तो इस तरीके से मैं इसको अटेश कर रहे हूँ यह हमारा अटेज हो गया है अब हम इसको ऐसे सिधा करेंगे और उसके उपर यहां पे प्रे स्टीच लगाएंगे और यहां पे हमें ध्यान रखना है कि अच्छे से स्टीच हो तो दोस्तों यहां पे मैंने कोंट्रास कलर लिया है आप मेचिंग धागा भी ले सकती है यहां पे मैंने 4 इंचिस की यह हम ली है पट्टी और बहुत लंबी ली है क्योंकि इससे हम रफल्स बनाएंगे तो इस तरीके से मैं इसकी रफल्स बनाते जा रहे हूं आप अपने अकोडिंग यह रफल्स ले सकत है देखिए इस तरीके से वन बाई वन हमें प्लेट लेते जाना है और रफल्स बनाते जाना है तो देखिए हमारी रफल्स रेडी हो गई है अब हम यहां पे ऐसे उल्टी रफल्स रखेंगे और इसके उपर स्टीज कर देंगे तो यह हमारी स्टीज हो गई रेडी अब हम क्या करेंगे इसको सीधा करेंगे और जो एक्स्ट्रा धागा है वो कट का लेंगे अब इसके उपर प्रेस्टिज लगा देंगे देखिए यहां पे मैंने प्रेस्टिज लगा दी और हमारा यह जो प्लाजो का बोटम का डिजाइन है वो रेडी हो गया अब हम यह हमारे जो प्लाजो है उसमें अटेज कर सकते हैं देखिए इस तरीके से हमारा प्लाजो का डिजाइन रेडी हो गया तो दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेर कमेंट जरूर कीजेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई